हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। डीपीएस के नए स्कूल से रिक्रूटमेंट आई है और डीपीएस का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, यहाँ से आप सारे चीज़ों को देख पाओगे बिल्कुल क्लियरली। यहाँ से वीडियो के माध्यम से जो स्कूल का कैंपस है, स्कूल के जो बिल्डिंग्स हैं, वो सारे चीज़ों को यहाँ पे दिखाया गया है और ये ड्रीम कम ट्रू होगा आपके लिए अगर आप इस स्कूल में पढ़ाते हो। यहाँ पे सारी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी कि कैसे आप अप्लाई कर पाओगे। ऑनलाइन अप्लाई करना है, कहीं जाने की ज़रूरत है नहीं आपको। देखिए, जैसे ही आप स्कूल के वेबसाइट पे आओगे ना, वैसे ही आपके सामने एक इमेज पॉपअप होकर खुल जाएगी और कौन-कौन सी वैकेंसी है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है आपको। जैसे स्कूल के वेबसाइट पे आप आओगे तो यहाँ पे देखिए जो थ्री डॉटेड लाइन दिख रहा है ना आपको, इस पर आपको क्लिक कर देना है। देखिए मैं क्लिक करके आपके सामने दिखा देता हूँ। देखिए थ्री डॉटेड लाइन पे क्लिक करना है और नीचे आना है आपको। देखिए ये कैरियर वाला सेक्शन दिख रहा है, इस कैरियर वाले सेक्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। और बाय the way कुछ समझ में नहीं आता हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिए। देखिए यहाँ पे कौन सी पोजीशन के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, कौन सा सब्जेक्ट आप किस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो, आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, email ID, mobile, date of birth, gender, birth place वगैरह जो है आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। इसके बाद नेक्स्ट में जाओगे और जो भी डेटा ये मांगते हैं वो डेटा आप यहाँ पे प्रोवाइड कर दोगे तो आप ऑनलाइन रजिस्टर हो जाओगे। अब आती है बात कि कौन-कौन सी वैकेंसी आई है, आपके सब्जेक्ट की वैकेंसीज है या नहीं। तो देखिए जैसे वेबसाइट पे आओगे ना तो ये जो है खुद ब खुद ओपन हो जाएगा। मैं वेबसाइट भी आपको दिखा दूंगा, you don't have to worry about these little things. तो चलिए सबसे पहली जो वैकेंसी है वो है प्री प्राइमरी के लिए। ग्रेजुएशन के साथ अगर आपने बीएड या एनटीटी किया है अप्लाई कर दीजिए। पीआरटी के लिए जो है ग्रेजुएशन प्लस बीएड है तो भी आप अप्लाई कर पाओगे। प्री प्राइमरी, पीआरटी दो वैकेंसीज आ गई। टीजीटी में देखिए Hindi, math, science, Sanskrit, French, social science, graduation सौ तरह की वैकेंसीज है। स्पेशल एजुकेटर में देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन में साइकोलॉजी के साथ अगर आपने आरसीआई से जो है बीएड किया स्पेशल एजुकेशन में अप्लाई कर सकते हो। काउंसलर, हेल्थ और वेलनेस टीचर की भी रिक्रूटमेंट है। फिजिकल एजुकेशन टीचर की रिक्रूटमेंट है। Music, art teacher, dance teacher की भी रिक्रूटमेंट है। और नीचे देख लीजिए कंप्यूटर टीचर की भी रिक्रूटमेंट है। देखिए यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ वेबसाइट www.dpsmodinagar.com पे आपको आना है और 12 जनवरी जो है इसकी आखिरी तिथि है। लास्ट डेट इसकी जो है वो क्या है, 12 जनवरी 2023, 2023 तक आपको अप्लाई कर लेना है। एक और बात मैं आपको बता देता हूँ, देखिए ईमेल आईडी से जो है आपको अप्लाई करना है और एक्चुअली ईमेल आईडी नहीं, मैंने आपको डेटा बता दिया कैसे अप्लाई करना है, मैंने पहले ही आप लोगों को समझा दिया है। अगर नहीं समझ में आया तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर यहाँ से देख लीजिए ये जो थ्री डॉटेड लाइन है ना वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे आपको आना है और ये जो थ्री डॉटेड लाइन है इस पर क्लिक करके नीचे देखिए सबसे नीचे आपको कैरियर वाला सेक्शन दिख रहा है। कैरियर वाले सेक्शन को जैसे ही आप टच करोगे ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स भर देनी है आपने घर पे बैठकर आपको भर देनी है। देखिए D P S Modinagar dot com आपको सर्च करना है गूगल पे और आप यहाँ पे आ जाओगे। यहाँ से एक मोबाइल नंबर भी आप लिख लो ताकि आपको जो है कोई भी कम्युनिकेशन के लिए इनसे पूछ सकते हो। Seven six one double five six five sorry six six five five इस नंबर पे भी कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। वीडियो को यहाँ तक अगर आपने देख लिया है तो नीचे कमेंट करके जय हिंद जरूर लिखें। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.